साथियों, पिछले दो दिनों से देश के अनेग भागों में लोकडाउन कर दिया गया है। में रखते हुए, देश आज एक महत्वपून लिलने करने जा रहा है। आज रात, आज रात बारा बजे से पूरे देश में ध्यान से सुनिये। पूरे देश में आज रात बारा बजे से संपूर्ण देश में संपूर्ण लोकडाउन होने जा रहा है। हिंदुस्तान को बचाने के लिए, हिंदुस्तान के हर नागरिक को बचाने के लिए, आपको बचाने के लिए, आपके परिवार को बचाने के लिए। आज राज बारा बज़े से गरों से बहार निकलने पर पूरी तरह पाबंदी लगाई जा रही है। कर्फ्यू ही है। जनता कर्फ्यू से भी कुछ कदम आगे की बात। जनता कर्फ्यू से जड़ा जाजा सक्त। कोरोना महामरी के खिलाप मिननाएक लड़ाई के लिए ये कदम अब बहुत आवश्यक है। निश्चित तोर पर इन लोकडाउन की एक आर्थिक कीमत देश को उठानी पड़ेगी। लेकिन एक एक भारतिय के जीवन को बचाना, आपके जीवन को बचाना, आपके परिवार को बचाना, इस समय मेरी बारत सरकार की, देश की हर राचे सरकार की, हर स्थानी निकाई की सबसे बड़ी प्रात्विकता है। और इसलिए मेरी आप से प्रारतना है, और मैं हाद जोड़ के प्रारतना करता हूँ, कि आप इस समय देश में जहां भी हैं, वहीं रहें, अभी के हालात को देखते हुए, देश में ये लोकडाउन 21 दिन का होगा, तीन सब्ता का होगा, और जब मैंने पिछली बार आप से बात की थी, तब मैंने आप से कहा था, कि मैं आप से कुछ सब्ता मांगने के लिए आया हूँ, आने वाले 21 दिन, हर नागरिक के लिए, हर परिवार के लिए, बहुत ही महत्पपून है, हेल्थ एक्सपर्स की माने, तो कोरोना वाइरस की संक्रमन साइक्ल तोडने के लिए, कम से कम 21 दिन का समय बहुत एहम है, अगर ये 21 दिन नहीं संबले, तो देश और आपका परिवार 21 साल पीछे चला जाएगा, अगर ये 21 दिन नहीं संबले, तो कई परिवार हमेशा हमेशा के लिए तबाह हो जाएगे, और मैं ये बात एक प्रधान मंत्री के तौर पर नहीं आपके परिवार के सदस्य के नाते कह रहा हूँ, इसलिए बाहर निकलना क्या होता है, ये 21 दिनों के लिए भूल जाएगे, गर में रहे, गर में रहे, और एक ही काम करें कि अपने घर में ही रहे,